Hello friends, welcome back to my channel Manisha ki Rasoi में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए ठेले पर मिलने वाली चाइनीज़ भेल की रेसिपी लाई हूँ। भेल बनाने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट होती है चटनी। आज हम चटनी भी साथ में बनाएंगे। चाइनीज़ भेल तो बच्चों की ऑल टाइम फेवरेट रेसिपी है। इसे आप घर पर ही बड़ी आसानी से बना सकते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि ऐसी ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सबसे पहले हम चटनी बना लेंगे। ये देखिए, चटनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सात से आठ काश्मीरी लाल मिर्च को आधे घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो दिया था। आप देख सकते हैं हमारी मिर्च आधे घंटे बाद अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब हम मिर्चियों को पानी से निकाल कर मिक्सी के जार में डाल देंगे। इसी के साथ हम इसी पानी का थोड़ा सा पानी मिर्चियों में डाल देंगे और इसे पीस कर अच्छी सी एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। आप देख सकते हैं हमने ये बहुत ही अच्छे से स्मूथ पेस्ट बना ली है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा है। अब हम इसकी चटनी बना लेंगे। ये देखिए, गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है। इसमें मैंने दो चम्मच ऑयल डाल दिया है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने दो से ढाई चम्मच लहसुन को ग्रेट कर लिया है। इसे हमें दरदरा ही रखना है, इसकी हमें पेस्ट नहीं बनानी है। आपने देखा होगा चाइनीज़ चटनी में लहसुन दरदरा ही होता है। इसी के साथ हम एक चम्मच ग्रेट किया हुआ अदरक भी डाल देंगे। अब हम इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेंगे और एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। हमें इसे ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका कच्चापन निकल जाना चाहिए। इसी के साथ हम इसमें तीन से चार बारीक कटी हुई हरी मिर्ची भी डाल देंगे और इसे भी हम एक मिनट के लिए अच्छी तरीके से भून लेंगे। आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छी तरीके से भून लिया है। अब हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च का पेस्ट डाल देंगे। पेस्ट डालकर हम इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है। अब हम इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि हमने जो इसमें एक्स्ट्रा पानी डाला था वो भी सूख जाए। आप देख सकते हैं हमारी मिर्ची का पानी अच्छी तरीके से सूख गया है। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच टोमेटो केचप डाल देंगे और एक चम्मच डार्क सोया सॉस डाल देंगे। साथ में ही हम स्वादानुसार नमक भी डाल देंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से मिला देंगे और इसे भी हम एक मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। आप देख सकते हैं इसका कलर बहुत ही अच्छा आया है और ये सारी चीज़ें हमारी अच्छे से भून चुकी है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये आप अपनी पसंद से जितनी भी चटनी आपको गाढ़ी या पतली रखनी है उस हिसाब से डाल सकते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने पानी मिला दिया है। अब हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसे अच्छे से उबलने देंगे। आप देख सकते हैं हमारी चटनी अब उबलने लगी है। अब हम चटनी में एक थिकनेस और एक अच्छी कंसिस्टेंसी आने के लिए हम इसमें एक चम्मच कॉर्नफ्लावर की स्लरी डाल देंगे। ये देखिए यहाँ पर मैंने एक चम्मच कॉर्नफ्लावर की स्लरी बना ली है इसे हम चटनी में डालते जाएंगे और इसे मिक्स करते जाएंगे। अभी आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया है। अब हम इसे उबलने देंगे। अभी आप देख सकते हैं हमारी चटनी अच्छी तरीके से उबल रही है। अब मैं इसे एकदम बिल्कुल चाइनीज़ वाला फ्लेवर देने के लिए एक पिंच टेस्टिंग सॉल्ट डालूंगी। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब इसे हम दो मिनट के लिए और पका लेंगे ताकि हमारा कॉर्नफ्लावर अच्छे से पक जाए। अभी आप देख सकते हैं जैसे जैसे हमारी चटनी पकती जाएगी उसका कलर भी बहुत ही अच्छा आने लगेगा। ये देखिए आप देख सकते हैं इतनी कंसिस्टेंसी में मैंने चटनी को रखा है क्योंकि अभी ये गर्म है, जब ये ठंडी हो जाएगी तो ये और भी गाढ़ी हो जाएगी। ये हमारी चाइनीज़ भेल की चटनी बनकर तैयार है। तो चलिए अब हम भेल बना लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर मैंने फ्राई नूडल्स का रेडीमेड पैकेट लिया है। ये किसी भी किराना की शॉप में आपको आसानी से मिल जाता है। ये देखिए यहाँ पर मैंने दो प्लेट चाइनीज़ भेल के लिए नूडल्स एक बाउल में निकाल लिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे बारीक लंबा कटा हुआ पत्ता गोभी, बारीक कटा हुआ स्प्रिंग ऑनियन। इसे और भी हेल्दी बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे एक चम्मच ग्रेट किया हुआ बीट। बीट डालने से इसका कलर भी बहुत अच्छा आता है और ये हेल्दी भी हो जाती है। अब हम इसमें दो से ढाई चम्मच चटनी मिला देंगे। ये आप अपने पसंद से जितने भी आपको भेल तीखी या फीकी बनानी है उस हिसाब से आप मिला सकते हैं। अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला देंगे। अगर आप तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें और चटनी मिला सकते हैं। ये देखिए मैंने यहाँ पर एक चम्मच चटनी और डाल ली है और ये देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है। कश्मीरी लाल मिर्च की वजह से ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है। तो ये देखिए हमने इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे। इसे मार्केट वाला लुक देने के लिए मैंने यहाँ पर पेपर प्लेट का इस्तेमाल किया है। इन दोनों प्लेट्स में हम चाइनीज़ भेल अच्छे से सर्व कर लेंगे। इसके साथ हम एक्स्ट्रा चटनी भी रख देंगे और इसे और टेम्पटिंग और टेस्टी बनाने के लिए हम ऊपर से बारीक कटा हुआ पत्ता गोभी और स्प्रिंग ऑनियन भी डाल देंगे। अभी आप देख सकते हैं हमारी ठेले वाली चाइनीज़ भेल बनकर तैयार है। ये देखने से ही मुंह में पानी आ जाता है और ये बनाने में बेहद आसान है। बच्चों की तो ये बहुत ही फेवरेट रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और साथ ही बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि ऐसे ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.